Hello guys, welcome back to Sarkari Naukri Vale Baba. I am Dhananjay. आज मैं आपको N V S की स्टेनोग्राफर की सैलरी के बारे में मैं बताऊंगा। आप में से बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने कमेंट सेक्शन में लिखा कि सर स्टेनोग्राफर की सैलरी क्या रहती है। तो आज मैं आपके सारे डाउट सैलरी के बारे में क्लियर कर दूंगा कि आपको एक्स वाई जेड किस सिटी में क्या सैलरी मिलती है, क्या क्या अलाउंस मिलते हैं और क्या स्पेशल अलाउंस मिलते हैं जब आपकी पोस्टिंग अंडमान निकोबार, लक्षद्वीप या कहीं पर पोस्टिंग ऐसी जगह हो जाती है। साथ ही साथ आपके क्या क्या डिडक्शंस आपके होते हैं, आपको क्या ट्रांसपोर्ट अलाउंस मिलता है, हर एक चीज़ मैं इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। साथ ही साथ मैंने एम टी एस की भी सैलरी की वीडियो डाल दी है, आप जाके उसको एक बार देख सकते हैं। अगर आपको कोई डाउट है कमेंट सेक्शन में लिख के पूछ सकते हैं, सजेशन है आप मुझे वो दे सकते हैं। साथ ही साथ मैं बहुत सी ऐसी अपडेट्स मैं अभी लाऊंगा आपके लिए, जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट की भी मैं सैलरी की वीडियो लाऊंगा। तो मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल नोटिफिकेशन जरूर दबाएं और वीडियो को लाइक करना मत भूलें, क्योंकि ये चैनल आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आप D triple S B, S S C, N V S, E S I C, I C A R किसी की भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो ठीक है। तो चलते हैं हम अपनी वीडियो की तरफ। मैं बताता हूँ आपका कि स्टेनोग्राफर का सेल सैलरी क्या रहता है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं जो हमारा स्टार्टिंग पॉइंट है कि बेसिक का। तो यहाँ पर मैं बता दूं कि N V S आपकी मिनिस्ट्री ऑफ एच आर डी के अंडर में आपकी आती है और स्टेनोग्राफर का जो ग्रेड पे है वो आपका लेवल फोर का आपका है, मतलब चौबीस सौ ग्रेड पे की ये जॉब है। और चौबीस सौ ग्रेड पे में आपको पता होगा कि इसका जो बेसिक होता है वो क्या रहता है। बेसिक आपका होता है पच्चीस हज़ार पाँच सौ रुपये, ठीक है। अब पच्चीस हज़ार पाँच सौ बेसिक हो गया, इसके बाद हम क्या जोड़ते हैं आपको मैंने बताया है सारी वीडियो में। इसके बाद आता है हमारा डी ए जो कि इकतीस परसेंट है और ये डी ए दिसंबर दो हज़ार इक्कीस तक का मैं बता रहा हूँ। और इक्कीस परसेंट के हिसाब से आपकी पच्चीस पाँच सौ में मल्टीप्लाई कर लीजिए, क्या हुआ सेवन नाइन जीरो फाइव रुपये आपका डी ए आ गया, ठीक है। फिर नेक्स्ट हमारा क्या होता है एच आर ए। तो एच आर ए आपका एक्स वाई जेड सिटी में सत्ताईस अठारह नौ है। अगर यही डी ए पचास परसेंट के ऊपर चला जाएगा तो आपका एच आर ए कैलकुलेट होगा दस बीस तीस, मतलब लगभग जेड वाई एक्स में एक दो तीन का आपका जो है वो बढ़ जाएगा एच आर ए, ठीक है। तो लगभग पच्चीस पाँच सौ का अगर एक्स सिटी में एच आर ए कैलकुलेट करें तो छः हज़ार आठ सौ पचासी, वाई में चार हज़ार पाँच सौ नब्बे, जेड में आपका बाईस सौ पंचानवे रुपये। तो ये आपका एच आर ए जो है वो मैंने आपको बता दिया, ठीक है। और एक चीज़ मैं बता दूं कि अगर आपकी पोस्टिंग कहीं अंडमान निकोबार, लक्षद्वीप वगैरह कहीं पोस्टिंग है तो वहाँ पर आपको एक स्पेशल अलाउंस मिलता है जो कि आपके बेसिक का दस परसेंट होता है। मतलब क्या मिला जाके पच्चीस सौ पचास रुपये एक अलग से आपको स्पेशल अलाउंस आपको दिया जाता है, ठीक है, क्योंकि आप इतना दूर पोस्टेड पोस्टिंग रहती है। अगर हम बात करें आपके ट्रांसपोर्ट अलाउंस की तो ये आपको क्यों दिया जाता है, क्योंकि जब आप कहीं भी जैसे मान लो कि एन दूर आपने घर लिया हुआ है और आपको एन वी एस जाना है, मतलब नवोदय विद्यालय जाना है, तो उसके लिए आपको अलग से ट्रांसपोर्ट अलाउंस होता है और ये अलाउंस आपको सेंट्रल गवर्नमेंट के हर जगह दिया जाता है। स्टेट में आपको कहीं कहीं दिया जाता है, लेकिन सेंट्रल में आपको हर जगह दिया जाता है, जो कि आपका एक्स सिटी के लिए इकतालीस सौ अठारह मतलब छत्तीस सौ plus D A on T A होता है और वाई सिटी में आपका अठारह सौ plus D A on T A रहता है, ठीक है। तो ये इकतालीस सौ अठारह और इक्कीस सौ बारह हो गया आपका। फिर इसके बाद डिडक्शंस में आपका क्या क्या आता है, ये आपकी टोटल हो गया अलाउंस का पूरा, यहाँ तक अलाउंस का पूरा चैप्टर कंप्लीट हो गया। अब डिडक्शंस में हम देखते हैं आपका एन पी एस का बेसिक प्लस डी ए का आता है, जो कि तैंतीस सौ चालीस रुपये, C G E I double S तीन सौ तीस रुपये। प्रोफेशनल टैक्स होता है, जब आप किसी दूसरे स्टेट में जाके नौकरी करते हैं तो वो स्टेट आपके ऊपर दो सौ रुपये प्रोफेशनल टैक्स हर महीने, मतलब पच्चीस सौ रुपये आपका साल का लगता है, जो कि हर महीने दो दो सौ कैलकुलेट होता है, फरवरी में आपका तीन सौ लगता है। अगर हम बात करें C G H S central government health scheme के तहत आपका तीन सौ पचास रुपये कटता है। साथ ही साथ आपका जो भी कार्ड बनेगा वो आपका क्या होगा, आ, उसमें प्रॉपर लिखा रहता है, जनरल वार्ड अलॉट होता है आपको इसमें, ठीक है। अगर आपकी लेवल सेवन की है तो इसमें सेमी क्यूबिकल अलॉट होता है, लेवल एट की है तो आपको प्राइवेट वार्ड अलॉट होता है। ऐसे कर करके अगर आप कहीं सी जी एच एस के थ्रू भर्ती होते हैं तो उसमें आपका जो वार्ड अलॉट होता है उसी अकॉर्डिंगली वहाँ पर आपको भर्ती किया जाता है, ठीक है। तो तीन सौ पचास रुपये कटते हैं और टोटल आपका कितना डिडक्शन हो गया, उनतालीस सौ बीस रुपये। क्या क्या हो गया, बेस एन पी एस का, C G I double S, professional tax, C G H S, ठीक है। तो अब देखिए होता क्या है कि इसके बाद जो आपकी सैलरी बनती है वो आपकी बनती है Net Salary. अब नेट और ग्रॉस में मैंने आपको बार बार मैं यही चीज़ बता रहा हूँ कि ग्रॉस सैलरी आपकी क्या होती है, वो सैलरी जिसमें सारे अलाउंस आपके जुड़े होते हैं, ठीक है। और Net Salary आपकी क्या होती है कि वो सैलरी जिसमें आपको ग्रॉस माइनस डिडक्शन करके जो सैलरी बनती है वो आपकी Net Salary, और इसी सैलरी को आप क्या कहते हैं, इन हैंड सैलरी। यही सैलरी आपके अकाउंट में क्रेडिट होती है। तो बात कर ले एक्स सिटी में चालीस हज़ार चार सौ अट्ठासी, वाई सिटी में छत्तीस हज़ार एक सौ सत्तासी, जेड सिटी में तैंतीस हज़ार आठ सौ बानवे। तो आपको इस प्रकार से सैलरी आपको मिलती है एक्स वाई जेड सिटी में अगर आप एन वी एस में एज ए स्टेनोग्राफर सेलेक्ट होते हो। अब यहाँ तक मैंने आपको बता दिया, अगर इसमें आपको कोई डाउट है आप कमेंट सेक्शन में लिख के पूछ सकते हैं। साथ ही साथ आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे भी जुड़ सकते हैं और बहुत सी ऐसी अपडेट्स अभी मैं आगे दूंगा जूनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट की ऐसे सैलरी के बारे में। तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल नोटिफिकेशन दबाना बिल्कुल भी मत भूलें और आगे आपको बहुत सी अपडेट्स आपको नई नई मिलेंगी, तो जुड़े रहिए हमारे साथ। बाकी अगर कुछ भी डाउट है आप पूछ सकते हैं। Okay, so all the best for your preparation.